बहुत जल्द बिग बॉस सोलह में प्रियंका और अंकित के खास कनेक्शन की होने वाली है एंट्री। कौन है वो खास कनेक्शन जिन्हें मिला है बिग बॉस सोलह से ऑफर, जानते हैं इस वीडियो में। नमस्कार, मैं स्निग्धा स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे चैनल पर। तो बेसिकली आपको बता दूं कि प्रियांकित के फैंस के लिए एक गुड न्यूज है और गुड न्यूज ये भी है कि प्रियंका और अंकित के इस खास कनेक्शन को मिला है बिग बॉस सोलह का ऑफर। और वो कौन है? She is none other than Jasmine, यानी कि ईशा मालविया। आपने उडारियां टीवी शो में तेजो, फतेह और जैस्मीन इन तीनों की कहानी देखी थी। अब वही जैस्मीन को भी मिला है बिग बॉस सोलह का ये ऑफर। तो क्या बिग बॉस सोलह में बतौर वाइल्ड कार्ड कॉन्टेस्टेंट एंट्री करेंगी ईशा मालविया? तो आप सभी को कंफर्म कर दूं कि पहले तो ईशा मालविया ने बिग बॉस सोलह को लेकर रिएक्ट किया और ये कहा कि उन्होंने शुरुआती के दो तीन एपिसोड्स देखे और वो भी एपिसोड देखने के पीछे की वजह थे सिर्फ और सिर्फ प्रियंका और अंकित। प्रियंका और अंकित बेसिकली शो में बिल्कुल वैसे ही दिखा रहे हैं खुद को जैसे वो एक्चुअली रियल में है। इनफैक्ट ईशा मालविया ने ये भी कहा कि प्रियंका हमेशा से she takes a right stand और हमेशा से खुद के लिए स्टैंड लेती है। इनफैक्ट वो रिलेशनशिप को भी लेकर ओपनली यहाँ पर बोल रही हैं। In fact Ankit is a bit introvert, यानी कि अंकित थोड़े इंट्रोवर्ट हैं, लेकिन प्रियंका जो है वो ओपन माइंडेड है। तो यहाँ पर फुल टू ईशा ने ये बताया कि प्रियंका और अंकित बिल्कुल वैसे ही दिख रहे हैं जैसे वो इन रियल हैं। इनफैक्ट इसी बात पर ईशा मालविया ने ये बड़ा खुलासा किया कि बिग बॉस सोलह का ऑफर उन्हें भी मिला था। बिग बॉस सोलह में उन्हें भी एंट्री करने का मौका मिला था, लेकिन ऑलरेडी ईशा मालविया ने दूसरे प्रोजेक्ट साइन कर दिए थे और इस वजह से वो बिग बॉस में नहीं आ पाई। In fact she is actually expecting कि वो बिग बॉस की बजाय किसी डांसिंग रियलिटी शो में नजर आ सकती हैं। तो ऐसे में यहाँ ईशा मालविया की एंट्री नहीं हो रही है। ईशा को मौका मिला था बिग बॉस की तरफ से, ऑफर किया गया था, लेकिन ईशा ने बेसिकली ऑलरेडी दूसरे प्रोजेक्ट साइन कर दिए थे और अपने बिजी स्केड्यूल की वजह से वो बिग बॉस में एंटर नहीं कर पाई। तो अब आप इस खबर को सुनकर क्या कहना चाहेंगे, हमें बताएं कमेंट करके। Till then stay tuned to our channel.